नालंदा जुले में अब लोग दिन में भी अपने आपको महफूज नहीं मानते हैं क्योंकि चोर और दकैतों का तांडव इतना बढ़ गया है कि अब दिन के उजाले में ही दकैती की घटना को अंचान दे रहे हैं ताजा मामला दीब नगत अनशेतर इलाके के अयुद्या नगर की है जहां दिन के उजाले में ही आदे दर्जन दकैतों ने पंचायत रोजगार सेवक रंजु देवी के घर में घुसकर करीब दो घंटों तक तांडव मचाया इस दोरान दकैतों ने घर के अंदर रखे मेंगया भूशन, अन्य सामान और नगत समेट 15 लाग की दकैती कर ली घटना के संबंद में रिश्टादारों ने वहीं बताया कि दकैत पिछले कई दिनों से इस घर के ऊपर रेकी करने का काम कर रहे थे घर में सिर्फ एक महिला के अलावा और कोई भी मौजूद नहीं था इसका दकैतों ने बाखुबी स्वाइदा उठाया दकैतों ने घर के अंदर दूद देने के बहाने गुसकर महिला की आँखों में पट्टी बान कर 15 लाग की दकैती सी हाला के जिस जगह पर ये घटना घटी है उस जगह पर कई अन्यमकान भी है बावजूद दो घंटे तक घटना को अंचाम देते रहे घटना की जानकारी मिलते ही सदर डियासपी डॉक्टर शिबली नोवानी घटना स्तर पर पहुँच कर मामले की जाश में जुट गए दकैत कितने शातिर थे कि अपने साथ साथ घर के अंदर लगे सी तीवी के हाट दिस्क को भी अपने साथ ले गए इसके पूर में भी इसी इलाके में 12 और 15 दिसंबर को चूरी की घटना को अंचाम दिया जा चुका है ओए किम्सकानी क्या ऌट गुलाएं लगवकशतों टोटल में लगवक लिए जया साथ बहुँ ज्यादा था तभी मिला चुलागे कितने हैं राजी में इसे का बहान दीज लग कि की जनकारी मिले जटा जनकारी मिला कि चोर आया अंदर गया दूद देने के बहाने और उसके बाद चर्फाथ को और वहां पहुंच किया और उनका आख बंद कर दिया जैसा हूँ ब अब जतना इवी तासा वो जाती है कितना कर लिया हो कम से कम कर लिया और पदर आला का सब्सक्वा ताद इन में साथ बजे वासा लगा हुआ था कि टूद था आप जोड़िया रिखिए कि दीन में कौन भूचेगा चौड गूचेगा कि नहीं हुआ बदा पर आएकू नही नाम तर्की हो लाए? अवरानिल कुमार नाम